हाय दोस्तों, नमस्कार, मैं Himanshu Parashar. जैसे कि मैंने आप सभी को बोला था और पटवारी स्टूडेंट्स को भी बोला था और क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स को भी बोला था कि मैं एक ऐसा सेशन लाऊँगा जो पटवारी के स्टूडेंट general management जिनका सब्जेक्ट है और आने वाला है इस बार पटवारी के एग्जाम में, उनको भी हेल्प करेगा और क्लास ट्वेल्थ के लिए तो ये है ही है, ठीक है। अब मैं पटवारी स्टूडेंट्स के लिए जो ये वीडियो देख रहे हैं उनको मैं बोल दूँ कि आपको परेशान बिल्कुल भी नहीं होना है, ठीक है। मैं आपको जो क्वेश्चन आपको बहुत ज़्यादा टफ लगता है वो हम नहीं करेंगे, ठीक है ना। हम वही क्वेश्चन करेंगे जो हमारे एग्जाम के लिए बेनिफिशियल होगा, ठीक है। हमको पूरा तरीके से क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस नहीं करना है, मैं वही चीज़ कराऊंगा जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, ठीक है। तो चलिए अब मैं जब पटवारी का बोलूंगा तब वो सुने और बस वीडियो को मतलब ईयरफोन लगा लीजिए और सुनते जाइए और क्वेश्चंस को आप चाहें तो नोट भी कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको बताता जाऊंगा, बस सुनते जाओ। अब वीडियो को दस मिनट की वीडियो है, आराम से इसको देखो और सुनते जाओ। देखो दोस्तों, ये क्लास ट्वेल्थ के लिए बता रहा हूँ, management nature and significance. तो ये हमारा फर्स्ट चैप्टर है business studies का क्लास ट्वेल्थ का, ठीक है। अब पढ़ना शुरू करें। अब भैया पटवारी वाले स्टूडेंट्स और क्लास ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट्स दोनों ध्यान से हमारी वीडियो को देखेंगे और सुनेंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, which is not a function of management. ये चारों में से management का फंक्शन कौन कौन नहीं है। तो जो पटवारी वाले स्टूडेंट हैं और क्लास ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट हैं, दोनों ध्यान से सुनो। याद रखो, जब भी कभी पूछे फंक्शन बताओ management के। देखो दोस्तों, फंक्शन क्या होते हैं management के, आपको पता है। देखिए फंक्शन का मतलब होता है कोई भी कार्य, है ना। मैं हिंदी में ही बताता जाऊंगा दोस्तों, याद रखना कॉमर्स जो है वो english पर काफी ज्यादा बेस्ड है, english में ज्यादा सरल है कॉमर्स हिंदी के मुताबिक, है ना। तो जो भी हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स हैं परेशान ना हो, देखें मैं पूरी तरीके से हिंदी ही बोलता हूं, ठीक है। हाँ, तो अ, क्या कार्य है management के, क्या कार्य होते हैं, ठीक है। तो प्लानिंग करना management का कार्य है, है ना। स्टाफिंग मतलब अ, हमको नियुक्ति पे रखना, लोगों को रोजगार देना, ये क्या है, management का कार्य है। और कंट्रोलिंग मतलब जिनको हमने रखा नौकरी पर उनको कंट्रोल भी तो करना पड़ेगा ना, जिससे वो अच्छे से काम करें, है ना। कि ये नहीं कि हमने बस उनको नौकरी पर रख लिया और सैलरी देते जा रहे हैं, देते जा रहे हैं, है ना, उनसे काम करवा ही नहीं रहे, है ना। तो कंट्रोलिंग भी जरूरी है। कोऑपरेटिंग कोई फंक्शन नहीं होता किसका, management का। इसलिए इसमें क्या पूछा है कि which is not a function of management, कौन सा management का फंक्शन नहीं है बताना था। क्वेश्चन को जब आप पटवारी वाले एग्जाम में जिस दिन बैठेंगे उस दिन भी आपको क्वेश्चन को बड़े ध्यान से सुन, सुन, पढ़ना है और सही चारों ऑप्शंस को देखकर सोच समझकर हमको सही आंसर पर टिक लगाना है। एक बात और मैं बोलना चाहूंगा पटवारी वाले स्टूडेंट से कि आपको हिंदी में यदि समझ में आ रहा है तो आप हिंदी में पढ़िए, english में समझ में आ रहा है तो english में पढ़िए जब आप एग्जाम देंगे तब, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अब ये बार बार पटवारी स्टूडेंट्स बोल रहा हूं तो क्लास ट्वेल्थ वाले परेशान ना हो आप, तो भैया अपना ये देखो ऑब्जेक्टिव, क्योंकि आपको तो ऑब्जेक्टिव करने ही करने हैं, ठीक है ना। दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं दोनों की क्लास एक साथ ले रहा हूं, ठीक है। Management is an is an art, a science, both art and science या नन ऑफ the. तो इसका आंसर है management आर्ट भी होता है और साइंस भी होता है। कैसे भैया आप बता दो जरा, आर्ट कैसे और साइंस कैसे है। देखो दोस्तों, management का क्या मतलब है, किसी से काम कराने की कला management है, मतलब कला मतलब आर्ट आ गया, है ना। मतलब मेरे को आप मेरे संस्था में एम्प्लॉय हैं, उनसे काम करवाने की कला मेरे पास है, मतलब management आर्ट तो है और साइंस भी है। साइंस मतलब इसके अंदर भी कुछ रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं, उसके तहत ही काम कराया जाता है, उसी तरीके से काम कराया जाता है। बस इतना समझ लीजिए कि मैं अब यहां पर कुछ स्टूडेंट्स को लग रहा होगा मैं बहुत आराम आराम से पढ़ा रहा हूं, जल्दी पढ़ा दो सर, जल्दी खत्म कर दो भैया, यार जल्दी कर दे यार हिमांशु खत्म यार, क्या यार धीरे धीरे नहीं। दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चंस जो हैं वो हमको ऐसे ही आराम से सॉल्व करना है पटवारी एग्जाम में भी, और जब हम एग्जाम में क्लास ट्वेल्थ बोर्ड का एग्जाम दे रहे होंगे तब भी। चलिए आगे बढ़ते हैं, मैं ऐसी स्पीड से पढ़ाऊंगा, पर याद रखिए वीडियो डेली आएगी तो आप आराम से अच्छे से पढ़ लेंगे। The following is not, देखो फिर लगा है, the following is not an objective of management. इसमें कौन सा management का ऑब्जेक्टिव नहीं है, ठीक है ना। तो management का क्या क्या ऑब्जेक्टिव होता है, देखो अर्निंग प्रॉफिट, ये तो management का ऑब्जेक्टिव होता ही होता है, याद रखना इस बात को, ठीक है। कोई भी बिजनेस, कोई भी संस्था जब खुल रही है तो वो पैसा कमाने के लिए ही खुलती है, याद रखना भैया, क्योंकि जब पैसे की बात आई तभी ये कॉमर्स सब्जेक्ट आया, याद रखना इस बात को, ठीक है। ग्रोथ ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, जब पैसे की बात आती है तो ग्रोथ की तो बात होती ही होती है। आज रिलायंस है, गौतम अडानी है और बड़े-बड़े जितने भी लोग हैं वो उनके पास पर्याप्त पैसा है, है ना, पर वो फिर भी नहीं रुक रहे, ग्रोथ करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, ठीक है ना, क्योंकि उनको अब और भूख हो गई है, है ना, तो ऐसी भूख बढ़ती जाती है। तो अर्निंग प्रॉफिट हो गया, ग्रोथ ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन हो गया और पॉलिसी मेकिंग, पॉलिसी बनाने का काम करते हैं ना management. और तो ऑब्जेक्टिव कौन सा नहीं है, तो प्रोवाइडिंग एम्प्लॉयमेंट। देखिए एम्प्लॉयमेंट दिया जाता है पर ये कोई ऑब्जेक्टिव नहीं, ऑब्जेक्ट नहीं है management का। आप एक बात सोचिए कि हमारे प्राइवेट संस्था में लोगों को कम कम सैलरी में रख लिया जाता है ना, इसलिए तो हम गवर्नमेंट की तरफ भागते हैं। आज आप देखेंगे एमपी में हर घर से पटवारी है, मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि हर घर से फॉर्म भरा हो रहा है पटवारी का। यदि मेरी कॉलोनी में 100 घर हैं तो वहां से कम से कम 200 लोग फॉर्म भर रहे होंगे वहीं उसी 100 घरों से। समझ में आ रही है? मतलब हर घर से एक से दो व्यक्ति पटवारी का फॉर्म भरने वाले हैं, एज भी 40 दे रखी है। समझ में आ रही है मेरी बात? तो प्राइवेट संस्था जो होती है, देखिए management सब जगह होता है, प्राइवेट में भी और गवर्नमेंट में भी, है ना। पर प्रोवाइडिंग एम्प्लॉयमेंट ये management का काम नहीं होता कि वो रोजगार प्रोवाइड करे, ये management का कार्य ऑब्जेक्टिव नहीं होता। यहाँ पे कार्य की बात नहीं कर रहे हैं हम, ऑब्जेक्टिव की बात कर रहे हैं। क्लियर है ना? तो the following is not an objective of management, तो प्रोवाइडिंग एम्प्लॉयमेंट ये ऑब्जेक्टिव नहीं होता management का। I hope कि मैंने काफी डेप्थ में समझा दिया। यदि इस टाइप के कोई भी क्वेश्चन आएगा, रिलेटेड क्वेश्चन भी आएगा तो आप कर ले जाओगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं हम policy formation. Policy formation is a function of, अच्छा पॉलिसी कौन बनाता है यार ये बता दो, चलो पॉलिसी कौन बनाता होगा? अच्छा चलो अपन सरकार देखते हैं, प्रेजेंट सरकार देखते हैं, इंडियन गवर्नमेंट हमारी देखते हैं, पॉलिसी कौन बनाता है, कौन बनाता है बताओ? टॉप लेवल मैनेजर ही बनाते होंगे, है ना। मिडिल वाले तो फॉलो करेंगे उसको, मतलब इंप्लीमेंट करने का काम करेंगे, है ना। तो ऑपरेशनल management मतलब जो उसको ऑपरेट करेगा, घर घर पहुंचाने तक की कोशिश करेगा, ऑल ऑफ the above, है ना। तो policy formation is a function of top level manager. तो पॉलिसी फॉर्मेशन नहीं, फॉर्मेशन नहीं यार, सॉरी सॉरी सॉरी, फॉर्मल्टेशन क्या होता है मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों परेशान मत हो, मैं फॉर्मेशन फॉर्मेशन बोल रहा था, पर फॉर्मुलेशन का मतलब भी बनाना ही होता है, तो परेशान मत हो, है ना। तो बनाता कौन है? टॉप लेवल मैनेजर बनाते हैं, जो टॉप में, टॉप management में बैठते हैं वही लोग पॉलिसी बनाते हैं। जैसे हमारी प्रेजेंट गवर्नमेंट, इंडियन गवर्नमेंट में जो लोग, अ, अ, पीएम के करीबी होंगे या पीएम ने कमेटी बना रखी होगी जिसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मिनिस्टर, उनके खास खास मिनिस्टर होंगे, कुछ कलेक्टर्स होंगे, है ना, जो सेक्रेटरी होते हैं वो होंगे, वो लोग, अ, पॉलिसी बनाते हैं, तो वो टॉप management में आते हैं, है ना। जैसे जनधन योजना हो गई, है ना, ये सब योजनाएं जो बनती हैं ये सब टॉप लेवल management बनाते हैं, है ना। चलिए कोऑर्डिनेशन, यहां तक चार क्वेश्चन तक क्लियर हो गया, अब थोड़ा सा स्पीड बढ़ाते हैं। कोऑर्डिनेशन is, coordination क्या है, पहले तो मैं आपको कोऑर्डिनेशन समझा देता हूं। देखिए दोस्तों यहां पर मेरा जो काम है वो हर एक चीज को समझाने का है। देखिए मैं वैसे भी आपको एमसीक्यूज ही पढ़ा रहा हूं, है ना, एग्जाम लेवल ही पढ़ा रहा हूं, तो मैं कोशिश ये करूंगा कि हर एक चीज आपको समझाता जाऊं जिससे आपको हर एक चीज क्लियर होती जाए साथ ही साथ। तो अभी तक जो मैंने आपको चार क्वेश्चन पढ़ा है ना, उसी से आपका कोऑर्डिनेशन का मतलब क्लियर हो जाता है। management का कार्य आपको समझ में आ गया ना कि यार management सबको साथ में लेके चल, चलना चाहता है। management जब तक साथ में लेकर नहीं चलेगा ना, सब तितर बितर हो जाएंगे, सब खत्म हो जाएगा, है ना। तो कोऑर्डिनेशन का मतलब है तालमेल, है ना। तो coordination is a function of management, A option होगा आपका function of management. Coordination is a function. तो देखो सिक्स्थ नंबर का क्वेश्चन कितना सरल है कि management is a group activity. हमेशा याद रखना दोस्तों, management एक आदमी से नहीं बनता, बहुत सारे लोगों का जब सपोर्ट होता है तब वो एक management कहलाता है, है ना। तो management is a group activity. आज मैं वीडियो बना रहा हूं, आप लोग लाइक नहीं करोगे, शेयर नहीं करोगे, कमेंट नहीं करोगे, मैं वीडियो बनाना बंद कर दूंगा।
चैनल का management खराब हो जाएगा, है ना। तो यदि मैं वीडियो बना रहा हूं तो आपका भी सपोर्ट बनता है कि आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, और कमेंट करके जरूर बताएं कि भैया हम वीडियो कैसी बना रहे हैं, है ना। तो management is a group activity. आप भी मेरे चैनल की ग्रोथ में सबसे बड़े हिस्सेदार हैं, ये मैं आपको हर बार बोलता हूं ये वाली बात, है ना, इसलिए मैं आपको थैंक यू बोलता हूं। तो management is a group activity हमेशा याद रखना। How many levels of management? तीन लेवल होते हैं management के, टॉप, मिडिल और लोअर। तो हमेशा याद रखना तीन लेवल management के होते हैं। तो हम आंसर काय पे लगाएंगे, सेवंथ का बी वाला, ठीक है, और सिक्स्थ का सी वाला। क्लियर है? अब हम आगे बढ़ते हैं। The supervisor is a manager of, अच्छा supervisor is a manager of कौन सा होगा, मिडिल कौन सा होगा, लोअर का होगा। The supervisor is a manager of lower level, याद रखिएगा, है ना। Supervisor is a manager of lower level. चलिए आगे बढ़ते हैं, वन वर्ड पे चलते हैं।